अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे और सऊदी अरब की कुछ छोटी और बड़ी खबरें देखने के लिए आप हमारी वीडियो जरूर देखें, क्योंकि हम आपकी जानकारी अपने इस चैनल पर बताते रहते हैं। जो न्यूज़ होती है वो आपसे रिलेटेड होती है, तो आप लोग वीडियो पर बने रहे, वीडियो लास्ट तक जरूर देखा करें। सऊदी अरब की चार खबर है, एक खबर ओमान की है, एक इंडियन की मौत हुई उसके हवाले से हम आप लोगों को बताएं, और नकल कफाला को लेकर हम बताएंगे आप लोगों को, और एक खबर पुलिस के हवाले से है जो अलर्ट किया गया है उसके हवाले से भी बताएंगे। आप लोग वीडियो पर बने रहें, वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। और ये खबर ओमान की एक इंडियन को लेकर है। एक इंडियन तकरीबन यहाँ पर ओमान में आठ साल से काम कर रहा था और काम करते समय ऐसे एजेंट और दलाल मक्कार हर जगह घूमते रहते हैं, किसकी भी जान ले सकते हैं। तो ओमान में भी ये वाकया सामने आई है और ये लड़का अट्ठाईस साल का था और इसके साथ में एजेंट ने धोखाधड़ी किया और उससे ठगी किया और कुछ पैसे का मामला आया होगा और उस शख्स का इंतकाल हो गया है ओमान में। और ये इंडियन बताया जा रहा है। ये दुनिया में हर जगह ये ऐसी परेशानी आती रहती है। और ये एक वीडियो हम लगा रहे हैं आप लोगों के लिए। ये अल-कसीम में बहुत ज़बरदस्त इस साल में, रियाद में तो बारिश नहीं हुई है लेकिन अल-कसीम में बहुत अच्छी खासी बारिश हुई है और दूसरी बार ये बाढ़ आ चुकी है। यह आप लोग देख सकते हैं कि ऊँट रुक नहीं रहे हैं और ज़बरदस्त पानी का बहाव है। ये वीडियो आप देख सकते हैं, ये अल-कसीम। और ये खबर सऊदी पुलिस की तरफ से बताया गया है कि अजनबी हो या सऊदी शहरी हो, सबको जानकारी दी गई है और सबको अलर्ट किया गया है। और ये बताया गया है कि कहीं भी सऊदी अरब में आप पर्यावरण का नुकसान ना करें। पर्यावरण का अगर आप ऐसा कुछ उल्लंघन करते हैं जैसे आग जलाना या चिड़िया मारना, ऐसा मतलब सब कुछ आता है ये पर्यावरण में, तो ये बताया गया है कि अगर कोई ऐसा नुकसान करता है, कोई खिलाफ वर्जी करता है, तो उनके ऊपर अस्सी हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। और ये बताया गया है कि जैसे जानवर हैं या पंछी हैं या शिकार खेलते हैं या आग लगाते हैं, कुछ भी ऐसा मतलब आप करते हैं तो आप समझ लीजिए खिलाफ वर्जी करते हैं कानून का, तो आपके ऊपर अस्सी हज़ार रियाल का जुर्माना लगाया जाएगा। या सऊदी शहरी हैं या अजनबी हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि सबके ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा। नकल कफाला के हवाले से थोड़ी जानकारी हम आप लोगों को दे देते हैं और बाकी स्क्रीन पर चलता रहेगा, वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं पूरा, क्योंकि इतना हमारे पास टाइम नहीं है मेरे दोस्त, बहुत परेशान रहता हूँ और बड़ी मशक्क़त से इतनी वीडियो मैं बना पाता हूँ कैसों भी करके, क्योंकि ड्यूटी इतनी रहती है कि एक बार न्यूज़ ढूंढता हूँ उसके बाद न्यूज़ बनाता हूँ, टाइम इतना नहीं मिल पाता है। तो आप लोगों को हम थोड़ी छोटी सी जानकारी दे देते हैं और बाकी जानकारी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे आप नकल कफाला करवाते हैं तो आप पहले वाले कफील को जिसके पास आप हैं सात दिन पहले उसको बता दें कि हम नकल कफाला करवाएंगे, उसको जानकारी देना आपकी जिम्मेदारी। और ये भी बताया गया है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ से बताया गया है कि कम से कम उसको जो भी आदमी का नकल कफाला करवा रहा है तो उसको पंद्रह दिन, कम से कम पंद्रह दिन सऊदी अरब में हो जाना चाहिए और उसके बाद उसका नकल कफाला होगा। और ये भी बताया गया है कि जिससे नकल कफाला आप करवा रहे हैं तो तुम्हारा कफील भी जिंदा होना चाहिए और जिसको करवा रहे हैं वो सामने वाला भी जिंदा होना चाहिए और जो अमाल है वो भी जिंदा होना चाहिए और वो सऊदी अरब में मौजूद होना चाहिए। ये जानकारी बताई गई है। और पहली मरतबा जिसे आप ट्रांसफ़र करवाते हैं तो दो हज़ार आपका लगेगा, आपका नहीं लगेगा लेकिन कफील भरेगा, जो भी सामने वाला जो कफील है आपका वो दो हज़ार वो भरेगा। अगर दूसरी मरतबा आप नकल कफाला करवाते हैं, हो सकता है आप लोगों को जानकारी हो पहले से, तो ये चार हज़ार भरना पड़ेगा आपके कफील को। उसके बाद तीसरी मरतबा अगर आप करवाते हैं नकल कफाला तो छः हज़ार रियाल भरना पड़ेगा। तो इसमें ये बताया गया है प्रक्रिया, तो इस हिसाब से ट्रांसफ़र अगर आप करवाते हैं तो आप के कफील को इतना पैसा भरना पड़ेगा और ये बताया गया है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की तरफ। इसमें आपका iqama और आपका पासपोर्ट ये डेट एक्सपायर नहीं होना चाहिए, इस पर टाइम होना चाहिए और आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। और आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑल पे कर दें कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं अगली खबर में, हमें दें इजाज़त, खुदा हाफिज।